खाना है।
तो मतलब बहुत बड़ा घर है इनका, तो हम उन्हीं के अभी समझिए कि खलियान घर में ही, घर के ही प्रांगण में हमने खटिया बिछाया है।
खल खलिहान बोलिए, खलिहान खलिहान में बैठे हुए हैं। बिल्कुल।
सर बहुत डाउन टू अर्थ हैं, तो इनके साथ हम एक और वीडियो शूट कर रहे हैं। तो आज का वीडियो का जो टॉपिक है, टाइटल से आप समझ गए होंगे कि आज हम बात करने वाले हैं shorts channel ideas के बारे में। कुछ हम पंद्रह आपको shorts channel ideas बताएंगे जिन पे आपको ग्रोथ अच्छी मिलेगी, आप उस पर कंटेंट सोच पाओगे, साथ ही साथ आपको दूसरे कॉम्पिटिटर से आइडिया भी मिल पाएगा और साथ ही साथ अपना यूनिकनेस कुछ कर सकते हैं। अब ये पंद्रह हम बता रहे हैं तो जरूरी नहीं कि आप सिर्फ यही पंद्रह बनाइएगा। देखिए आप अपने तरफ से भी रिसर्च कर सकते हैं, बट जो हम अपनी तरफ से रिसर्च करके बता रहे हैं, सर को ऑलमोस्ट दस सालों का एक्सपीरियंस है, मुझे भी छः सालों का एक्सपीरियंस है, तो उसके आधार पे और साथ ही साथ जितना अभी तक हमने स्टडी किया है, जितना रिसर्च किया है, उसके बेस पे हम आपके सामने कुछ आइडियाज़ बताएंगे। उससे पहले सर मैं जानना चाहूँगा कि शॉर्ट्स चैनल का स्कोप क्या है।
सतीश, शॉर्ट्स का फ्यूचर बहुत ब्राइट है, खास करके आने वाले दो तीन साल तो बिल्कुल। रीज़न ये है कि यूट्यूब जिस हिसाब से मोनेटाइजेशन फीचर लाने जा रहा है दो हज़ार तेईस में शॉर्ट्स का, वो खुद ब खुद दर्शाता है कि यूट्यूब कितना इसके लिए डेडिकेट कर रहा है। कंपटीटर्स इसका इंस्टाग्राम, टिकटॉक, मतलब <laughs> नाक में यार नाक में दम कर, नाक में दम कर दिए हैं। तो जाहिर सी बात है हर कुछ करने वाला है शॉर्ट्स के लिए यूट्यूब, तो फ्यूचर तो बिल्कुल तगड़ा है।
इवन इवन 2020 के बाद शॉर्ट फंड भी uh, उसने शुरू किया था यूट्यूब ने, और अभी अनाउंस किया है कि अब जैसे नॉर्मल जो लॉन्ग वीडियोस मोनेटाइज होते हैं वैसे ही शॉर्ट वीडियोस भी मोनेटाइज होंगे।
एग्जैक्टली।
तो अब देखते हैं कि शॉर्ट वीडियोस पे पैसे कितने मिलेंगे, बट मुझे उम्मीद यह है कि जो शॉर्ट फंड मिलते थे उससे कहीं ज़्यादा ही मिलेंगे। अभी इसी वीडियो में हम ग्रोथ के बारे में बात करेंगे कि शॉर्ट्स चैनल को कैसे ग्रो करना है तेजी से, कुछ अपने तरफ से टिप्स देंगे सर भी और मैं भी। फिलहाल अब बात करते हैं shorts channel ideas की, जो आप आने वाले साल में, इस साल भी शुरू करके काफ़ी अच्छा ग्रोथ पा सकते हैं। तो सबसे पहला निश सर बताइए।
बिल्कुल सतीश, जैसा कि सभी लोग जानते हैं कि यूट्यूब एक एंटरटेनमेंट का जॉनर का प्लेटफॉर्म है, जो कि मेजोरिटी लोग यूट्यूब पे एंटरटेन होने के लिए आते हैं, ठीक है। तो ऑब्वियस सी बात है, लॉन्ग वीडियोस भी अगर बात करें तो वो सबसे ज़्यादा एंटरटेनमेंट वाले ही चलते हैं, कॉमेडी हो, फनी हो, वो काफ़ी चलते हैं, प्रैंक्स वगैरह हो गए। तो एनी how आज जो कंटेंट कंज्यूम किया जा रहा है शॉर्ट्स पे, आप देखते होंगे पास्ट में जो इतिहास रहा है, और उस हिसाब से शॉर्ट्स पे नंबर वन तो ऑब्वियस सी बात है कॉमेडी ही है। अगर आप कॉमेडी एंटरटेनमेंट या फिर आप जोक्स वगैरह बनाते हैं तो फनी वीडियोस बनाते हैं, तो शॉर्ट्स बनाइए उसको और पोस्ट कीजिए, करते रहिए। काफ़ी लोग मतलब गर्दा उड़ा दिया उसमें। एक एग्जाम्पल मैं बता रहा हूँ, विजय कुमार वाइनर करके हैं, उन्होंने लगभग डेढ़ साल में टेन मिलियन कंप्लीट किया है।
अरे बाप रे, गजब, great sir.
Exactly Satish,
Second जो निश मैं बताना चाहूंगा वो है किड्स के लिए। अभी दोस्तों अगर आपको पता हो, पिछले साल जो यूट्यूब ने रिपोर्ट दिखाया था सर, उसमें जो सबसे ज़्यादा पैसे कमाने वाला चैनल था वो एक बच्चे का चैनल था, अराउंड आठ साल का बच्चा था वो।
एग्जैक्टली, हाँ,
तो आप सोच सकते हैं कि बच्चे कितना देखते हैं यूट्यूब चैनल को। तो बच्चे से अब आपको समझ में आ गया होगा, जो अगला निश में बताने वाला हूँ वो है किड्स से रिलेटेड। आप अगर किड्स कंटेंट बनाते हैं, किड्स एंटरटेनमेंट बनाते हैं या फिर टॉयज़ का बनाते हैं तो इस पर भी बहुत ज़्यादा व्यूज़ है और इसमें आपकी क्रिएटिविटी पे डिपेंड करता है कि आप किस तरीके से बच्चों को ज़्यादा से ज़्यादा आप उनका अटेंशन पा सकते हैं।
बिल्कुल। और इवन आप देखेंगे कि बच्चे, मेरे बच्चे की बात करें तो वो लोग भी खाना खाते समय मेजोरिटी ऑफ घरों में माँ बाप जो है वो शॉर्ट्स दे देते हैं, वो लोग स्लाइड करते रहते हैं और मुंह में रोटी ठूसे, माँ ठूसे रहती है, खाते रहते हैं बच्चे, तो काफ़ी चलता है बच्चों के बीच में, काफ़ी फेमस है।
सही बात है।
और इसी को रिलेटेड कि बच्चों की बात करें तो इससे रिलेटेड हमारा अगला टॉपिक है, अगला आइडिया है कि देखिए बच्चे स्टोरी वगैरह काफ़ी पसंद करते हैं। अगर आपको थोड़ा बहुत एनिमेशन आता है टू डी थ्री डी या फिर नॉर्मली आप स्टोरी टेलिंग भी करते हैं अगर फोटोज लगा के स्लाइड्स बना के, तो वो भी काफ़ी अच्छा चलता है। स्टोरी टेलिंग एक बढ़िया आइडिया है जिसके ऊपर आप शॉर्ट्स बना के अच्छा खासा अर्निंग कर सकते हैं।
स्टोरी टेलिंग का मतलब कि कई बार क्या होता है कि मनोरंजक कहानियां जो होती हैं उसको आप क्रिएटिव तरीके से सुना सकते हो। अगर आपका वॉइस ओवर अच्छा है तो वॉइस ओवर दे दिया और फिर बीच बीच में कुछ कार्टून वगैरह डाल के आपने वो स्टोरी बना दी, या फिर आप खुद ही कैरेक्टर्स को प्ले कर दिया आपने, तो एक स्टोरी निकलनी चाहिए और लोगों को, बच्चों को बड़ा पसंद आता है वो चीज़। और जैसे इसके पहले जो मैंने निश बताया था किड्स वाला, उसमें अफिलिएट भी काफ़ी अच्छा खासा हो सकता है। जो टॉयज़ होते हैं ना, टॉयज़ का आप रिव्यू कर रहे हो या फिर टॉयज़ के बारे में दिखा रहे हो, उसका आपने अफिलिएट लिंक दे दिया और अगर वहाँ से कोई परचेस करेगा तो आप वहाँ से अफिलिएट भी काफ़ी अच्छा खासा कमा सकते हो। जो भी निशेष बता रहे हैं इसमें से ज़्यादातर ऐसे निशेष हैं जिनमें अफिलिएट करके भी आप पैसे बना सकते हो शॉर्ट फंड या फिर मोनेटाइजेशन के अलावा। नेक्स्ट निश की अगर बात करें वो है पेट्स, लाइक पालतू जानवर। बहुत लोगों को शौक होता है बिल्ली पालने का, <laughs> कुत्ता पालने का, आ, उन सब के वीडियोस आप इंटरेस्टिंग वीडियोस डाल सकते हैं। आ, उनके साथ कुछ एक्टिविटी करते हुए वीडियोस डालेंगे, बहुत चलते हैं, बहुत देखे जाते हैं। और मुझे लगता है जब से यूट्यूब शुरू हुआ है तब से इस तरह के वीडियोस देखे जाते हैं और अभी तक ये काफ़ी पॉपुलर है, लोगों को काफ़ी पसंद आता है इस तरह के वीडियोस।
एग्जैक्टली,
और पेट्स में भी अफिलिएट काफ़ी अच्छे से हो सकता है। जो पेट्स होते हैं उनसे रिलेटेड काफ़ी सारे प्रोडक्ट्स होते हैं मार्केट में। आप इंटरनेट पर सर्च करोगे कि लाइक डॉग्स के लिए बिस्किट, उनके लिए हड्डियाँ आती हैं जो उनको आप लाइक सेल करके काफ़ी अच्छा खासा पैसा बना सकते हैं।
हाँ
चलिए अब नेक्स्ट निश के बारे में बात करते हैं सर,
एग्जैक्टली। अब जैसे खाने की बात हो रही है तो खाने से रिलेटेड ही हमारा अगला आइडिया है जो कि फूड का चैलेंज। आपने देखा होगा यूट्यूब पे बहुत सारे चैलेंज वीडियोस हैं जिसमें कि लोग चैलेंज करते हैं, कंपटीशन कर रहे हैं, यहाँ मिर्ची रख दिया, ये मिर्ची रख दिया, कितने मिर्ची आप खा पाते हैं, कितने हम खा पाते हैं, कितना कुछ रसगुल्ला रख दिया, पानी पूरी रख दिया। वो आपने बहुत सारे चैनल्स देखे होंगे, वीडियो देखे होंगे लॉन्ग में। बट अब ज़माना शॉर्ट्स का है। अगर आप इस चीज़ को शॉर्ट्स मान लीजिए कोई 50 सेकंड्स में, अगर 60 सेकंड का आपका शॉर्ट है तो 50 सेकंड चैनल रख लीजिए और कौन विन होता है उसमें आप विनर और लूजर डिसाइड करें, कुछ प्राइस रख के। ये भी काफ़ी लोग देखते हैं, काफ़ी इंटरेस्टिंग तरीका है, तो इसे आप चुनाव कर सकते हैं।
इंटरेस्टिंग तरीके से थोड़ा। इसके अलावा एक और निश आ जाता है जो काफ़ी महंगा निश है, पैसे वाला, मतलब फाइनेंस के बारे में। फाइनेंस के बारे में अगर आपको नॉलेज है या फिर इंटरेस्ट है तो उस तरह की वीडियोस आप क्रिएट करके काफ़ी अच्छा खासा फैन बेस क्रिएट कर सकते हैं। मैं बहुत सारे ऐसे चैनल्स को जानता हूँ जिन्होंने सिर्फ शॉर्ट्स बनाना शुरू किया और काफ़ी अच्छा ग्रो कर चुके हैं। जैसे एक फाइनेंस विद शरण करके चैनल है, शॉर्ट्स से ही उनके मिलियन सब्सक्राइबर्स हो गए और अभी जाके अब वो लॉन्ग वीडियोस भी डाल रहे हैं। अभी आगे हम बात करेंगे कि क्या एक ही चैनल पे लॉन्ग और शॉर्ट्स करने चाहिए कि नहीं, बट फाइनेंस भी काफ़ी ट्रेंडिंग टॉपिक है। कोविड के बाद से स्टॉक मार्केट के बारे में, शेयर मार्केट के बारे में, इन्वेस्टिंग के बारे में, ट्रेडिंग के बारे में लोग काफ़ी कुछ वीडियोस बना रहे हैं और इसमें कंटेंट बहुत ज़्यादा है। मतलब इतना कंटेंट है कि एक आदमी अगर सात जन्म तक बनाए तो ख़त्म नहीं होगा, बहुत कंटेंट है। और क्योंकि हर Monday to Friday market open होना है, कुछ ना कुछ एक्टिविटी होनी है, तो आप उस पर कंटेंट बना सकते हो।
एग्जैक्टली बना।
पाँच हज़ार से ज़्यादा कंपनीज लिस्टेड है शेयर मार्केट पे, उनके बारे में आप वीडियोस बनाओगे तो बहुत ज़्यादा कंटेंट हो जाएगा। तो कंटेंट की इसमें कमी नहीं होगी और इसमें स्पॉन्सर भी काफ़ी अच्छा मिलेगा आपको, अफिलिएट भी काफ़ी अच्छा खासा कर सकते हो और अगर मोनेटाइजेशन ऑन हुआ तो इस पर एड रेट्स भी काफ़ी अच्छे मिलेंगे।
अच्छा बने।
तो काफ़ी महंगा निश मैंने इसीलिए बताया। सर नेक्स्ट,
बिल्कुल। यूट्यूब पे एंटरटेनमेंट के बाद, कॉमेडी के बाद और बच्चों से चलने वाले कंटेंट के बाद अगर बात की जाए तो मोटिवेशन एक ऐसा कंटेंट है, टॉपिक है, आइडिया है जिसको काफ़ी लोग कंज्यूम करते हैं। डेली लाइफ में हम जैसे लोग, जैसे यहाँ लड़का पढ़ाई कंप्लीट कर रहा है, उसके बाद मज़े वाले दिन ख़त्म हो जाते हैं और टेंशन सर पर सवार होता है और बहुत से लोग होपलेस हो जाते हैं, किसी का कुछ टेंशन, किसी को कोई दुख होता है, तो उन सभी को भुलाते हैं लोग मोटिवेशन को सुन के। ज़रूरी होता है बहुत ज़्यादा, किसी का मोटिवेशनल स्पीच बहुत हेल्पफुल होता है। मैंने खुद रियलाइज़ किया चीज़, और ऐसे चीज़ अगर आप जानते हैं, अगर आप खुद एक मोटिवेटर, आपको लगता है कि मोटिवेट कर सकते हैं किसी चीज़ को, तो करना चाहिए। YouTube shorts के लिए जरूर ज़रूरी नहीं है कि YouTube shorts के लिए आप सच में एक अच्छा काम कर रहे हैं, किसी की लाइफ चेंज कर सकते हैं।
किसी की लाइफ चेंज करने के लिए
मैंने देखा ये चीज़ और डेफिनेटली आप इससे पैसे ही बना सकते हैं।
मोटिवेशन के साथ एक और नाम जुड़ता है, फैक्ट्स वाले बहुत चैनल चलते हैं, इवन चल रहे हैं। अभी मैंने सर लास्ट 24 तारीख से लेके 24 अक्टूबर से लेके 30 अक्टूबर तक में जो सबसे फास्टेस्ट ग्रोइंग चैनल्स थे एक हफ्ते में, उसमें इंडिया के बहुत सारे ऐसे फैक्ट चैनल्स थे जो फास्टेस्ट ग्रोइंग थे।
हम्म हम्म हम्म
और जब से शॉर्ट चैनल शुरू हुआ तब से शॉर्ट्स पे सबसे ज़्यादा फैक्ट वाले वीडियोस चल रहे हैं। तो एक फैक्ट वाला चैनल अगर आप शुरू करते हैं शॉर्ट्स में तो काफ़ी अच्छे से ग्रो हो सकता है। और फैक्ट वाले वीडियोस के लिए आप इजीली फैक्ट ढूंढ सकते हैं। बस आपको एक निश पकड़ना है कि किस निश से रिलेटेड आपको फैक्ट्स बताने हैं।
बिल्कुल।
आप उसके बारे में जैसे आप गूगल सर्च मारोगे उसमें आपको बहुत सारे फैक्ट्स मिल जाएंगे। अगर हज़ार फैक्ट्स मिल गए, हज़ार फैक्ट्स बनाने में आपको कितने, अगर एक दिन में एक शॉर्ट्स बनाते हैं तो हज़ार दिन मतलब तीन साल से ऊपर लग जाएगा पूरा कंटेंट कवर करने में। चलिए सर नेक्स्ट।
अ, अगला चीज़ आपने देखा होगा यूट्यूब पे अब तक से जो एक कैटेगरी है डांस एंड कोरियोग्राफी का, काफ़ी चलता है, काफ़ी लोग करते हैं, लेकिन वो जो व्यूज़ भी बहुत आते हैं, लेकिन जो क्रिएटर्स हैं वो बड़ा दुखी रहते थे इस चीज़ के लिए, वो ही क्योंकि पैसा नहीं मिलता था।
और व्यूज़ भी बहुत आते हैं, करोड़ में भी आते हैं।
रीज़न ये है कि म्यूज़िक का जो कॉपीराइट क्लेम आता था, टोटली कॉपीराइट जो ओनर होते थे उनको चला जाता था। ये लोग कुछ नहीं, बस काम करते थे अपना फ्यूचर के लिए कि लोग मैं पॉपुलर हो जाऊँ, मेरे से कोई पहचान बना सके और कहीं हमको बॉलीवुड या फिर कहीं जगह पे रीच में हमको मिल सके, है ना, उसके लिए। लेकिन अब शॉर्ट्स पे म्यूज़िक का क्या हुआ कि आप लाइब्रेरी से इस्तेमाल करें उसमें, तो आप उससे
लाइब्रेरी और साथ ही साथ यूट्यूब ने बोला है कि हम जो सिंगर्स हैं उनके साथ में फिफ्टी फिफ्टी कर लेंगे, शेयरिंग रहेगा।
एग्जैक्टली 2023 से शेयरिंग मॉडल तो लॉन्ग वीडियोस के लिए भी हो रहा है, बट शॉर्ट्स के लिए क्या है कि आपको लाइब्रेरी से ही इस्तेमाल करना पड़ेगा, शॉर्ट्स लाइब्रेरी जो है उसी से, और आपको मोनेटाइजेशन जो एड मोनेटाइजेशन होगा उससे पैसा मिलेगा। तो एनी हाउ एक बेटर डील है, बढ़िया है, आप शॉर्ट्स बनाइए और शॉर्ट्स पे म्यूजिक कंटेंट बना के डांस कोरियोग्राफी करके जो भी आपको आता है, आपको लगता है कि बेहतर डांस कर सकते हैं, कोरियोग्राफी कर सकते हैं, तो आप सिखाइए और पैसे बनाइए।
और एक और चीज़ मैं बोलना चाहूँगा, अभी शॉर्ट्स में डांस इसलिए कि जब शॉर्ट्स वाले जितने ऐप्स की शुरुआत, जितने भी प्लेटफॉर्म की शुरुआत हुई थी, ये नाचने गाने से ही हुआ था, है ना।
<laughs> टिकटॉक टिकटॉक किया,
उसके बाद एजुकेशन वाला टिकटॉक किया, उसके बाद ये एजुकेशन वाला सिस्टम चालू हुआ कि लोग दूसरे तरह के भी वीडियोस बनाने शुरू किए।
शुरुआत इसी से हुई थी।
तो यूट्यूब पे डांस वगैरह तो चल ही रहा है, तो आप अगर डांस करते हैं, अच्छा गाना गाते हैं, तो उस तरह के भी आप शॉर्ट्स बना सकते हैं, अपने पैशन को भी फॉलो कर सकते हैं और पॉपुलर भी हो सकते हैं। इसके बाद अगला जो निश है वो है स्ट्रीट फूड। लाइक हर जगह का एक कुछ ना कुछ फेमस होता है खाने में। जैसे हम बिहार में अभी बैठे हैं तो बिहार का जो लिट्टी चोखा बहुत ही ज़्यादा फेमस है, और ज़रूरी नहीं कि खाली लिट्टी चोखा दिखाना है, वैसे ही आप तरह तरह के बहुत सारे होते हैं।
लिट्टी चोखा खाइए क्या,
मुंबई में वड़ा पाव बहुत फेमस है, है ना सर, पाव भाजी बहुत फेमस है।
बिल्कुल बिल्कुल।
वैसे ही हर जगह का कुछ ना कुछ फेमस है, तो उस तरह के डिशेस थोड़ा सा अलग अलग तरीके से आप प्रेजेंट कर सकते हो, दिखा सकते हो, अगर आपको इंटरेस्ट है, आप फूडी हो।
अगला जो हमारा निच है वो है, जैसे देखिए लोग आज तक से पहले से भी फिटनेस को लेके, हेल्थ को लेके काफ़ी कॉन्शियस और अवेयर हैं, लेकिन अभी देखा गया है कि जब से कोविड हुआ है तो काफ़ी ज़्यादा लोग इस पर फोकस कर रहे हैं, अवेयर हो रहे हैं। तो ऑब्वियस सी बात है, आपको अगर टाइम है और कुछ जानकारी है कि कैसे फिटनेस फ्रीक बन सकते हैं या फिर कुछ एडवाइस दे सकते हैं ताकि लोगों का हेल्थ अच्छा रहे, तो ऑब्वियसली आप अपने फिटनेस टिप्स को शॉर्ट्स के रूप में रोज़ जो भी आता है आप शेयर करते रहिए छोटे-छोटे वीडियोज़ में, और वो अच्छा खासा आपके लिए एक पैसे के लिए कमाने के लिए एक बेहतरीन जरिया बन जाएगा।
साथ ही साथ फिटनेस में कई लोग फिटनेस के साथ मोटिवेशन भी डाल देते हैं, जैसे एक्सरसाइज कर रहे हैं और बैकग्राउंड में कोई मोटिवेशन वाला कोई डायलॉग चल रहा है। और इसके अलावा एक और चीज़ मैं ऐड करना चाहूँगा कि अभी दुनिया में ना दिखावापन ज़्यादा हो गया, जब से सोशल मीडिया पॉपुलर हुआ है, सोशल मीडिया जब तक फ़ोन हर किसी के हाथ में चला गया तो हर कोई अच्छा दिखना चाहता है।
हम्म, बिल्कुल।
और फिटनेस ऐसी चीज़ है कि चाहे आदमी गोरा हो, करिया हो, नाटा हो, लंबा हो, फिट अगर फिट है तो बहुत हैंडसम लगेगा वो।
हम्म, काले आदमी भी, अरे सही में, सच में, तो पेट कम कर लें हम भी तो हैंडसम हो जाएंगे।
काले आदमी भी बहुत सारे ऐसे हैं जो एप्स बना के एकदम तंदुरुस्त दिखते हैं। करिए सर अब पेट, आप तो ऐसे हैंडसम हैं सर जी। कमेंट में बताइए धर्मेंद्र सर हैंडसम रेटिंग दीजिए टेन में से कितने स्टार।
अरे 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 नहीं नहीं नहीं।
सर आपकी उम्र कितनी होगी, माफ कीजिएगा पूछना नहीं चाहिए।
आ, एक नहीं, लड़कियों से उम्र उम्र नहीं, आज मर्दों से पैसा नहीं पूछना चाहिए।
अच्छा लड़ बात
एक फोर्टी टू।
फोर्टी कहीं से लग रहा है फोर्टी टू?
अरे बिल्कुल।
गाइस कमेंट करके बताओ कहीं से लग रहा है फोर्टी टू, कहीं से नहीं। फिटनेस का और भी रीजन यही है कि कपड़े उपड़े भी फिट आते हैं तो आदमी अच्छा दिखता है, अट्रैक्टिव दिखता है और खुद कॉन्फिडेंस बूस्ट होता है और साथ ही साथ आप हेल्दी भी रहते हैं। तो फायदे बहुत सारे हैं और फिटनेस का रुझान इसीलिए बढ़ रहा है। अब जगह जगह पे देख रहा हूँ साला इतना जिम खुल गया है, हर गली गली चौराहे जिम। पहले जिम देखने को मिलता था बस जिला कचहरी में, अब तो जगह जगह पे हो गया है।
हम्म,
चलिए अब नेक्स्ट नेक्स्ट की बात करते हैं, वो है गेमिंग।
अभी आप सोचोगे यार कि शॉर्ट्स में गेमिंग कैसे होगा। मैंने देखा है कि बहुत सारे ऐसे चैनल्स हैं जो गेम गेम प्ले के छोटे छोटे थर्टी सेकंड के वीडियोस डाल रहे हैं। कोई गेम में नया फीचर आया उसका थर्टी सेकंड में डाल दिया, कोई टीजर आया या फिर किसी सेलिब्रिटी ने किसी गेम के बारे में रिएक्शन दिया उसको डाल दिया। तो गेम से रिलेटेड बहुत सारे कंटेंट आप बना सकते हैं शॉर्ट्स में। और मेरा एक फ्रेंड है तमाशा बेरा करके, वो गेमिंग करता है, तो वो अपने चैनल पे शॉर्ट्स भी पब्लिश कर रहा है और लॉन्ग वीडियोस भी पब्लिश कर रहा है और काफ़ी अच्छा ग्रोथ है, उसके मिलियंस फॉलोअर है और पैसे काफ़ी अच्छा बना रहा है। तो पर्सनली मैं जानता हूँ उसको, तो मुझे पता है कि पैसे कितने बना रहा है।
अगला जो हमारा आइडिया है वो आज तक से देखा गया है कि इंडिया, खास करके इंडिया में और खास करके यूपी बिहार इस रीजन में सरकारी जॉब का काफ़ी क्रेज होता है और स्टूडेंट जो होते हैं ज़्यादातर सरकारी जॉब पे फोकस करते हैं।
हाँ,
लेकिन अब थोड़ा ट्रेंड बदल रहा है।
जब से शार्क टैंक आया।
हाँ ऑब्वियसली। तो अब लोग क्या कर रहे हैं कि कुछ नया किया जाए, तो कुछ अलग अपना कुछ किया जाए। तो ऐसे देख देख के स्टार्टअप पे काफ़ी जो यूथ हैं, खास करके आज के यूथ हैं, वो फोकस किए हुए हैं कि आज कौन सा स्टार्टअप कर लें तो क्या हो जाएगा, ठीक है, किसमें कितना बेनिफिट है, कितना बिल्कुल ऑब्वियसली आप देख ही रहे हैं बहुत सारे।
यूनिकॉर्न बन रहे हैं इंडिया में।
तो अब लोग, अगर आपको आता है स्टार्टअप के बारे में जानकारी है, कुछ आप नज़र रखते हैं, तो लोगों को ही बताइए, उसे अवेयर कीजिए, ठीक है। और उसके लिए आप छोटे छोटे शॉर्ट्स बनाते रहिए कि किस स्टार्टअप में क्या हो रहा है, उसके बारे में इंफॉर्मेशन, न्यूज़, स्टार्टअप न्यूज़ का एक शॉर्ट चैनल बनाइए, अच्छा चलेगा।
ग्रेट सर, इसी सिलसिले में हम आगे बढ़ते हैं। एक और निश है, बहुत बढ़िया चल रहा है आजकल, बहुत पॉपुलर है मूवी रिएक्शन का। जैसे एक टाइम पे जब मैंने शुरू किया था अपना चैनल तो हम लोग भी रिएक्शन लेते थे, तो एक बार हम लोग मूवी रिएक्शन लेने भी सिनेमा हॉल पहुंच गए थे।
अच्छा, गए थे? कौन सा सिनेमा था?
तो वही मुंबई में कोई सिनेमा हॉल था, तो उसी के बाहर जाइए तो जैसे ही ऑडियंस वहां से निकलती है उनसे सीधा पूछे कि कैसी लगी मूवी। अब उसी में कोई मिक्स रिएक्शन आएगा, कोई बोलेगा एकदम वाहियात मेरा टाइम वेस्ट हो गया, कोई बोलेगा मेरा पैसा चला गया, और उस एक्टर का नाम लेके मजाक उड़ा देंगे सब। तो वो सब लोगों को देखने में बड़ा मजा आता है क्योंकि मसाला मिल रहा है।
हम्म।
लोग किसी की बुराई कर रहे हैं, किसी की तारीफ कर रहे हैं, लोगों को मजा आ रहा है वो सब चीजें देख के। तो आप मूवी रिएक्शन भी कर सकते हैं और शॉर्ट में बना सकते हैं, शॉर्ट में दो तीन लोगों का लिया डाल दिया।
भोज भोजपुरी मूवी का रिएक्शन मतलब ना, हॉल में जाना है बिहार में, है ना, <laughs> इतना गाली देते हैं।
<laughs> अब भाई जिनको जैसा लगे बताएंगे, अब हमारा क्या जाता है, वो प्रोड्यूसर और डायरेक्टर जाने, हम तो असल में रिव्यू ले रहे हैं।
एग्जैक्टली। <laughs> बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये बहुत चल रहा है और इससे रिलेटेड भी मैं आपको स्क्रीन पे दिखा दूंगा कि किस तरह के चैनल्स चल रहे हैं।
हाँ, जब मूवी की बात ही हो रही है तो आपको हम बता दें कि सेलिब्रिटी, जैसे जो पॉपुलर सेलिब्रिटी चल रहे हैं, अब सेलिब्रिटी की बात की है तो बॉलीवुड ही क्यों, हॉलीवुड ही क्यों, आजकल तो यूट्यूबर्स एंड इन्फ्लुएंसर भी एक सेलिब्रिटी से कम नहीं हो गए हैं।
नेक्स्ट आप बताइए सर।
और अगर आप उनके बारे में नज़र रखते हैं, उनके बारे में क्या कर रहे हैं, एक्टिविटीज़ के बारे में, डेली कौन कितना पॉपुलर क्या हो रहा है, क्या कंट्रोवर्सीज हो रही है, और उस पर नज़र रखते हैं और उसके लिए एक शॉर्ट्स चैनल बना के, शॉर्ट्स बना के अगर वीडियोज़ पोस्ट करते हैं तो I think आप अच्छा कर सकते हैं। आप देखते होंगे लॉन्ग वीडियोज़ में भी अच्छा अच्छा कर रहे हैं, जो यूट्यूब पर बहुत सारे चैनल्स हैं, नियॉन मैन और news boy, I don't I think कुछ कभी हम मैंने देखा देखा हूँ। तो गुड गुड गुड।
न्यूज़ बॉय को मैंने फीचर भी किया था।
तो ये लोग और भी हैं, और भी हैं, बहुत सारे हैं जो कि सभी अच्छे कर रहे हैं, ठीक है, और करेंगे। तो डेफिनेटली अगर आप शॉर्ट्स में भी ये करना चाहते तो लोग देखना चाहते हैं। और वैसा रिकमेंडेशन वैसे लोगों को बहुत जल्दी शॉर्ट रिकमेंडेशन बेस पे काम करता है।
ग्रेट सर।
तो अच्छा करियर अच्छा इसमें है, शॉर्ट्स का उस टाइप का चैनल बना के आप अच्छे खासे अर्निंग कर सकते हैं।
और एक बार चैनल आपका ग्रो हो जाता है ना तो शॉर्ट्स के साथ साथ आप लॉन्ग भी पुश कर सकते हैं। तो मेरा अगला क्वेश्चन यही होने वाला है सर, अभी फिलहाल जो हमने निशेष बताए हैं, लाइक पंद्रह लगभग निशेष बता दिए, तो अब ऐसा नहीं है कि आपको सिर्फ इन्हीं में से काम करना है, ये तो हमने आपको रेफरेंस के लिए आपको थोड़ा आइडिया लग जाए कि किस किस तरह के निशेष पे हमें काम करना चाहिए, तो इसी से आप आइडिया लगा सकते हैं और भी आप चाहें तो रिसर्च कर सकते हैं, आपको मिल जाएगा। बट ये जो हमने बताया मोटा मोटी इसमें ग्रोथ आपको मिलेगा, अच्छा मिलेगा, आप थोड़ा कंसिस्टेंटली आप काम करोगे तो। तो अभी हम ग्रोथ पे भी बात करेंगे, इससे पहले हम बात करना चाहेंगे सर कि क्या हमें शॉर्ट्स, जो हम शॉर्ट्स बना रहे हैं, क्या लॉन्ग वीडियोस शॉर्ट वीडियोस एक ही चैनल पे करना चाहिए या फिर अलग अलग चैनल करना चाहिए? जो क्रिएटर पहले से लॉन्ग वीडियो कर रहा है क्या उसको शॉर्ट्स उसी पे अपलोड करना चाहिए या नया चैनल बना लेना चाहिए, क्या बोलना चाहेंगे आप?
देखो सतीश, <clears throat> शॉर्ट्स का क्या है और लॉन्ग वीडियोस में क्या है ना कि टोटली दोनों का एल्गोरिथम तो अलग है, समझ लो। ज़रूरी नहीं है कि आपका लॉन्ग वीडियो अच्छा परफॉर्म कर रहा है तो शॉर्ट्स वीडियो अच्छे करेंगे उस पर, और अगर शॉर्ट्स वीडियो अच्छा कर रहा है तो उस चैनल पे लॉन्ग वीडियो हम डालेंगे तो वो अच्छा करेगा। बहुत से एग्जाम्पल्स हैं, आप देख लीजिए। इवन मैंने देखा दुष्यंत कुटरेजा एक चैनल है, एटीन मिलियंस के आसपास सब्सक्राइबर है, बट उनके व्लॉग चैनल पे उसी कभी कभार मैंने देखा वीडियो डालें लॉन्ग तो नहीं परफॉर्म किया अच्छा। उनके साथ नहीं, बहुत से लोगों के साथ एल्गोरिथम की गल, मतलब ऐसा कि सेपरेट बनाया गया है ऑब्वियसली।
सेपरेट एल्गोरिथम बनाया गया
तो फिलहाल तो, लेकिन अभी क्या है, पहले ही अलग अलग <clears throat> था और थोड़ा चैनल का लुक भी ख़राब लगता था, long shorts long shorts short long पे व्यू आ रहे हैं, शॉर्ट्स पे नहीं आ रहे हैं, फिर शॉर्ट्स पे आ रहे हैं, तो वो भी थंबनेल का भी थोड़ा जो सिस्टम था वो भी गड़बड़ था।
तो थंबनेल के वजह से।
तो इस हिसाब से मैं पहले यही कहता था कि आप देख लीजिए अपना कि आपको क्या अच्छा चल रहा है, वैसा वैसा करिए, अलग अलग सेपरेट। बट अब क्या हो ना कि अब तो यूट्यूब इस चीज़ को रियलाइज़ किया, काफ़ी लोगों ने इसका फीडबैक दिया कि ये सही नहीं है, तो अब हर चैनल पर अलग अलग टैब कर दिया कि हम अब लॉन्ग को अलग दिखाएंगे, शॉर्ट्स में मिक्स नहीं करेंगे।
एक अलग से टैब आ गया। ग्रेट, मतलब कहने का मतलब एक ही चैनल पे कर सकते हैं।
तो that is a good decision. तो अब आप अब आप, आप अब कर सकते हैं, अब आप करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, it's okay.
बढ़िया बढ़िया। और एक और चीज़, जैसे सर ने बोला कि दोनों का एल्गोरिथम अलग है, तो फिलहाल अभी भी दोनों का रीच जो है, जैसे मान लीजिए आपके शॉर्ट्स पे बहुत व्यूज आ रहे हैं तो जरूरी नहीं कि लॉन्ग पे भी व्यूज आएगा, आपको उसके लिए फेस वैल्यू क्रिएट करना पड़ेगा तभी जाके आपके लॉन्ग पे भी व्यूज आएगा। और लॉन्ग पे जब रीच आएगी वो रीच अलग है, शॉर्ट्स की रीच अलग है। मेरे जैसे मैं एग्जांपल के लिए मैं खुद का अगर चैनल दूँ तो मेरे लॉन्ग वीडियोस पे एक दो लाख व्यूज आ जाते हैं, शॉर्ट्स पे कभी पंद्रह हज़ार पे अटक गया, कोई चला जाएगा मिलियन, कोई पंद्रह बीस हज़ार पे अटक जाएगा, तो उसका अनसर्टेन रहता है क्योंकि मैं इतना रेगुलर नहीं डालता हूँ। तो अभी बात कर लेते हैं कि शॉर्ट्स वीडियोस को हम कैसे कैसे मोनेटाइज कर सकते हैं। तो कुछ तीन से चार तरीके हैं। फिलहाल अभी शॉर्ट फंड से मोनेटाइज हो रहा है तो सबको नहीं मिल रहा है, जिसके व्यूज बहुत ज़्यादा आते हैं पर मंथ में, उनको शॉर्ट फंड अलॉट होते हैं और उनको यूट्यूब अपने अपने तरफ से बोनस दे देता है।
एक बोनस टाइप का मिलता है। लेकिन ये भी बता दूं आपको कि ये 2022 के दिसंबर में फिनिश हो जाएगा, ये बंद हो जाएगा,
फिनिश हो जाएगा क्योंकि उसके बाद मोनेटाइजेशन वाला सिस्टम आने वाला है, तो टेंशन की बात नहीं है।
एड मोनेटाइजेशन शॉर्ट्स।
तो अभी फिलहाल शॉर्ट फंड मिल रहा है, इसके बाद मोनेटाइजेशन चालू हो जाएगा। इसके अलावा आप अफिलिएट कर सकते हैं। अब अफिलिएट करने का भी तरीका आपको पता होना चाहिए। इसके ऊपर मैंने पूरा एक डेडिकेटेड वीडियो बना के रखा है कि कैसे आप शॉर्ट्स वीडियोस के थ्रू अफिलिएट करेंगे। एक मैं आपको छोटा सा एग्जांपल दे देता हूँ। जैसे मान लीजिए कि अभी पीछे आपको गाड़ी दिख रही होगी, तो एक कार में जो पुश और पुश बटन जो होता है ना स्टार्ट करने के लिए गाड़ी को, तो वहाँ पे पेंट उसका उड़ गया है, तो उसको मैं कवर करने के लिए मैंने आयरन मैन का एक टोपी लगा के रखा हुआ है, उसका मास्क लगा के रखा हुआ है, तो थोड़ा सा कूल दिखता है। तो अगर मैं उसके ऊपर शॉर्ट बना देता हूँ और उस शॉर्ट मेरा चल जाता है तो, और उसमें बोल देता हूँ या फिर कमेंट में पिन कर दूंगा उसका अफिलिएट लिंक या फिर डिस्क्रिप्शन में, तो जिनको पसंद आएगा वो लोग खरीद लेंगे। तो अब उसके लिए मुझे एक डेडिकेटेड कार से रिलेटेड चैनल बनाने पड़ेंगे जहाँ पे मैं उस तरह की चीज़ें मैं दिखाऊं। तो अभी हम जो निशेष बताने वाले हैं उसी तरह का कंटेंट आप चुनोगे, फिर उसके अकॉर्डिंग आप अफिलिएट प्रोडक्ट उस अपने शॉर्ट्स में दिखा के आप वहाँ से पैसे बना सकते हो। तो अफिलिएट काफ़ी अच्छा तरीका हो सकता है, क्योंकि जब व्यूज़ आता है ना तो बहुत आता है और फिर वहाँ से लोग परचेस करते भी हैं। तीसरा जो तरीका है वो है स्पॉन्सर। ब्रांड्स भी बहुत ज़्यादा शॉर्ट्स की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं क्योंकि शॉर्ट्स पे व्यूज़ ज़्यादा है। बहुत सारे ब्रांड्स को क्या चाहिए होता है सर, इंप्रेशन चाहिए होता है कि उनके ब्रांड्स के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचे। और जैसे मान लीजिए कोई लॉन्ग वीडियो में कोई स्पॉन्सर होता है तो अराउंड थर्टी से सिक्सटी सेकंड का होता है, और एक शॉर्ट वीडियो भी थर्टी फोर्टी सेकंड का होता है। तो ब्रांड सोचता है मेरे को तो मेरा स्पेस मिल ही रहा है, शॉर्ट वीडियोस में भी उतना ही मिल रहा है जितना लॉन्ग में मिल रहा है। उस तरीके से ब्रांड्स काफ़ी प्रीफर कर रहे हैं शॉर्ट वीडियोस को स्पॉन्सर करने में। एग्जाम्पल के लिए आप देख सकते हो एक एल एल ए करके चैनल है, यूट्यूब चैनल है, जो शॉर्ट्स काफ़ी अच्छा करते हैं और साथ ही साथ शॉर्ट्स में काफ़ी अच्छा स्पॉन्सर इंटीग्रेट करते हैं। तो एग्जाम्पल के लिए मैं उनके एक दो वीडियोस के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो आप लोग चेकआउट कर लेना। तो ये तो हो गई मोनेटाइजेशन की बात कि मोनेटाइजेशन में कोई कमी नहीं है, आप शॉर्ट्स से भी पैसे बना लोगे और साथ ही साथ इसी शॉर्ट्स को आप अदर जितने भी शॉर्ट्स प्लेटफॉर्म है वहां पे अपलोड करके वहां से भी थोड़ा बहुत मोनेटाइज करके आप पैसे बना सकते हैं। अब बात करते हैं सर ग्रोथ की। जैसे हमने निशेष बता दिए, अगर हम शॉर्ट चैनल बनाते हैं फटाफट कैसे ग्रो करें,
ये जो हमने पंद्रह आइडियाज़ बताया, इसके अलावा और भी बहुत से आइडिया हैं, ये काफ़ी अच्छे आइडियाज़ हैं। I think इस पर अगर कोई काम करता है, रेगुलर काम करता है, थोड़ा मेहनत करके, तो ग्रोथ ईजी है,
हम्म। तो मेरे हिसाब से जो सबसे पहला जो टिप ये है कि कंसिस्टेंसी मेंटेन करनी है। अगर आप डेली एक शॉर्ट डालते हो, एक से दो डालो, अगर दो नहीं हो पाते एक तो एटलीस्ट डालो, क्योंकि शॉर्ट्स में फ्रीक्वेंसी बहुत मैटर कर रहा है और लगातार डालोगे तो ही आपकी रीच बनेगी, मेंटेन होगी और यूट्यूब को पता चलेगा कि आप शॉर्ट्स डाल रहे हो। लॉन्ग में तो लगभग पाँच दिन छः दिन का गैप ले लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं होता है, बट शॉर्ट्स में आप गैप लोगे तो मज़ा नहीं आएगा।
आप नहीं कर सकते। और दूसरी चीज़ ये भी कहना चाहूँगा कि अगर आप शॉर्ट्स बनाते हैं तो शुरुआत के पाँच सेकेंड दस सेकेंड बहुत क्रूशियल होते हैं। कोशिश कीजिए कि अपना बेस्ट डिलीवर कीजिए, ऑडियंस का अटेंशन अट्रैक्ट कीजिए, ग्रैब कीजिए उस पोजीशन पे, तब जाके शॉर्ट्स ज़्यादा वायरल होंगे आपके।
क्रूशियल, क्योंकि फेसबुक ने एक रिसर्च में बताया था, रिसर्च क्या फेसबुक को पता ही होगा कि कितनी देर तक लोग रुकते हैं। उसने बताया था कि अगर उस वीडियो पे लोग तीन सेकंड रुकते हैं तो अगले तीस सेकंड तक रुकेंगे, अगर तीन सेकंड नहीं रुकते हैं अगला देख लेंगे।
राइट,
तो आपको देखना है कि शुरू का जो तीन सेकंड है आपको ऑडियंस को बांध के रखना है। और इसके अलावा ड्यूरेशन जो रखना है शॉर्ट से शॉर्ट रखिए, मतलब मिनिमम फिफ्टीन सेकंड का रखिए, ज़्यादा मत करिए, मैक्सिमम मैं बोलता हूँ पच्चीस तीस सेकंड तक जाइए।
अगर आपका कंटेंट पूरा नहीं हो रहा है तो आप उसको 60 सेकंड तक ले जाइए, लेकिन 60 सेकंड तक का शॉर्ट्स बहुत कम ही वायरल होता है। तो छोटे से छोटे में आप करने की कोशिश करिए, जितना ही छोटा रखेंगे आपका वॉच टाइम जो है लाइक 90 परसेंट हंड्रेड परसेंट मिलेगा।
वॉच में ऑडियंस रिटेंशन बोलिए उसे। वो रिटेंशन
रिटेंशन हंड्रेड परसेंट तक रिटेंशन नाइन्टी परसेंट तक रिटेंशन रहेगा तो वायरल होने का ज़्यादा चांस होगा।
मैक्सिमम होगा मैक्सिमम होगा।
तो शॉर्ट रखिए, मैं बोलूंगा जितने भी हमने निश्चित बताए पंद्रह से बीस सेकंड का ही आप उसमें शॉर्ट्स बनाए तो ज़्यादा सबसे बढ़िया रहेगा वायरल होने के लिए। और एक और आपको क्विक टिप देता हूँ कि आपके शॉर्ट्स का जो इंप्रेशन मान लीजिए लोगों में जाता है, उस पर क्लिक्स कैसे ज़्यादा आएंगे, जो सीटीआर कैसे ज़्यादा आएगा थंबनेल पे। हालांकि इसमें कस्टमाइज थंबनेल तो हम लगा सकते हैं कंप्यूटर के द्वारा, बट वो थंबनेल लाइक दिखता नहीं है, शॉर्ट सेल्फ में नहीं दिखता है, फीड में दिखता है, बस ब्राउज फीचर में दिख जाता है और रेयरली दिखता है।
फ़ीड में सेल्फ में दिखेगा बिल्कुल।
तो ऐसे में आपको क्या करना है कि जो आप शॉर्ट्स बना रहे हो, कोशिश करो कि शॉर्ट्स के मिड में जो पार्ट आ रहा है वो आपका सबसे हाईलाइटिंग पार्ट हो, वही थंबनेल पे दिखता है। आप भी एक्सपेरिमेंट करोगे आपको समझ में आएगा कि जो शॉर्ट्स जब आप डालते हो उसमें जो बीच वाला स्क्रीन रहता है वही मेन थंबनेल पे शो होता है। तो कोशिश करिए उस मोमेंट पे कुछ ऐसा टेक्स्ट लिख दीजिए, कुछ ऐसी चीजें हो, कुछ ऐसा अपीलिंग सा इमेज हो जो लोगों को दिखे और क्लिक करें।
तो वो आपका थंबनेल बन जाएगा। और ज़रूरी नहीं है कि वो बिल्कुल एग्जैक्टली सेंटर में ही हो।
हाँ, थोड़ा सा आपको देखना पड़ेगा,
जब आप आप वीडियो अपलोड करेंगे तो खुद एक प्रीव्यू दिखाएगा। तो एक काम कर सकते हैं, जहाँ पे जो पोजीशन का आपका बन रहा है थंबनेल उसको आप एडिट नहीं किए हुए हैं तो वहाँ पे एडिट करके कुछ लिख सकते हैं यहाँ पे हाँ और री अपलोड कर दीजिए, वो बन जाएगा।
कुछ लिख दीजिए। हाँ, तो ये थोड़ा सा कमाल का है, कोई नहीं बताएगा ये चीज़।
ट्रिकी तरीका ये
इस बात के लिए लाइक करिए क्योंकि मैंने बड़ा रिसर्च करके इस चीज़ को मैंने ढूंढा था, तो मैं यहाँ पे मैं शेयर कर रहा हूँ आप लोगों के साथ में।
ओके
बाकी कोई इतना रॉकेट साइंस नहीं है, आप करोगे चीज़ें हो जाएंगी। आप बस दो महीना अपलोड करके देखो लगातार, कोई दिन आपको वो नहीं करना है, गैप नहीं करना है, फिर देखो आप कमाल। सर और कुछ आप ऐड करना चाहेंगे?
सही, बिल्कुल। नहीं नहीं, बस मचाते रहो, अपलोड करते रहो, मचाते रहो।
तो ग्रेट, I think हमने ओवरऑल पूरा कंप्लीट एक शॉर्ट्स के बारे में ओवरव्यू दे दिया। अगर आपको शॉर्ट चैनल शुरू करना है तो इन सब चीज़ों को आप ध्यान में रखते हुए शुरू कर सकते हैं। इसके अलावा अगर कोई डाउट आ रहा है तो नीचे आप कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं कोशिश करूंगा कि आपके सवालों के जवाब मैं दे पाऊं। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक जरूर करें और साथ ही साथ इस वीडियो को शेयर करें। और अगर आप पहली बार आए इस चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि मैं यहाँ पर ऐसे ही मजेदार वीडियोस लेके आता रहता हूँ।
बिल्कुल।
तो दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते किसी और धमाकेदार वीडियो में। तब तक के लिए आप जहां भी रहो मचाते रहो।
मचाते रहो।